हुआ है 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 हम इसको उटा माल लेंगे हमाल लेंगे माना रूट पांच एक पर्मे संख्या है यद रूट पांच एक पर्मे संख्या होगी तो रूट पांच बराबर होना चाहिए पी बाई क्यूंके जहां पी और क्यूं दोनों शहभाज ची पुर्डांक हैं और क्यूं कमान ना टिक्वल होना चाहिए जीरो की दोनों पक्षों कवर करने पर करने पर हो जाएगा डूट पांच का स्क्वाइर बराबर पी बाई क्यूंका स्क्वाइर डूट 5 का स्क्वार हो जाएगा 5 तो था P का स्क्वार हो जाएगा P स्क्वार बटे Q का स्क्वार हो जाएगा Q स्क्वार यहाँ पर 5 और Q को रिप्लेस कर देंगे तो हो जाएगा Q स्क्वार ब्राबर P स्क्वार बटे 5 जो कि यहाँ पर 5 बटे में आ गया यानि पी स्क्वाइर पाच से डिवाइड हो रहा है अता है पी स्क्वाइर पाच से विभाज जीतु हो रहा है इसलिए पी भी पाच से विभाज जीत हो जाएगा यदि पी को हम पाच से विभाज जीत करें तो इसको माल लेतनी है कि एम माल आएगा यहां पर पाच को एम की हो पक्षानता करने पर हो जाएगा फाइप एम यहां पाच को एम की और पक्षानता करने तो जीत हो जाएगा फाइप एम फाइप एम ब्राबर हो जाएगा पी के यहां पी ब्राबर फाइप माल पी कमान शमीक्रड एक में रखने पर पी कमान शमीक्रड एक में रखने पर शमीक्रड एक था हमारा क्वी श्क्वाइर ब्राबर पी स्क्वाइर बते 5 यहाँ पर प्यूत्fyयर के हम चोएगा 5m का स्क्वाइर प्माइब या मैंस्क्वाइर पाँच को पक्चांतर कर देंगे सब्सक्राइब तो कियों स्क्राइब विटे 5 हो जाएगा यह भ्राबर होगा एम इसक्वाइर की चुक्की यहां पर किउझे बटे पांच यानि पांच से प्ली स्क्राइब हो रहा है अता हम हुआ है कि है कि इसकोइर पाँच से विभाजित हो रहा है तो क्यूं भी 5 से विभाजित हो जाएगा इसको शमेकरण दू समा लेते हैं शमेकरण 1 में P 5 से डिवाइड हो रहा है और शमेकरण 2 में Q 5 से डिवाइड हो रहा है जोकि हमने मारत पी और की दोनों शाहभाज पुरडांक हैं लेकिन यहाँ पर पी और की दोनों पाच से कट रहे हैं अता हमारे द्वारा माना गया कथन गलत है शिद्ध हुआ, इसलिए रूड पाँच एक आपर में संख्या है, थैंक्यू, शिद्ध हुआ, इसलिए पाँच एक आपर में संख्या है,